प्रभावान ने की जै तो एक गव में ब्रहामन हलन तब एक अपने मांजी भाई के घर में नौकर रख ले हलन और उनका साथे बहुत प्रेम रखा हलन असच्चे भाव दिल से इना सोच हलन की मांजी भाई हतन उनका बहुत लाड़ प्यार से मान के और अपने घर में रख ले हलन तो कहलन एही सावन के पावन महिना में की ए भाई हम जाई थी यो जरा देवगर बावा के नगरी ये तो हुच चलवे कहा तब अबु कहलन कि ए पंडी जी सरकार हम कहा कही अपन दिल के बाद जे हम तो उक्सीब के सीस भी ना बन लही और हम तो कहा कही हो मांजी जात ही हो जे मांसा हारी ही हो पंडी जी सरकार जे हम असूध है आदमी आपके साथ है कैसे जास कही बावा के नगरी तो पंडी जी सरकार कहलन कि कोई बात न है अरे मन से खाई थे हैं तो का अरे ताने से तो सूध से चल तब भोले बावा बेरा पार लगात थो बस मन में गुरू के छवी बसाले और हमरा साथ चल दया ग मांजी भाई अपन घर में जा करके अपन पत्नी से कहलन कि हे देवी जे जरा बावाध हम जार अलिये अपना पंडी जी सरकार माली के साथ जरा रास्ता के कुछ नास्ता बना दाना बस उनकर पत्नी इतना सुनते ही जो भी घर में उनकर खाजी बना हल भोजन बना हल उन बन प्राव काम होवा यह जिसे में दारूरू कई आपना चाम करा लूँँ ओ वह अला तयार करें कि पती उनका बिना रहना लग बिना पी ले तो अपना बीक पती हमर जारें और सुनाहलन की बावाधाम पैदल जाए पर है वहू दूर जाए पर है तक खापी के बर्यार से यह तन तो जो भी मुर्गा मीठा लग बनल घर में और एक पुलुथीं सराब देदेलन और जोला में देके कहलन कि जा गुरु के दया खूम मांगिया हम रोला मांगिया तु अ अपना घर से बहरा गेलन पंडी जी के कहलन कि सरकार हम तैयार ही तह चलतीन वहीं पंडी जी आर राश्ते में दोनों मिलके चले गए जब गए सुरतान गंज से जाल उठाए तो लगातार चलते रहे चलते रहे पंडी जी पीछे पीछे आ रहे हैं और पंडी जी मन में लेके आए हमको छोड़को भाग गया तो आजा रहा हूं तो खैले पी ले था अपना हिस्ट पूष्ट था बढ़ते गया बढ़ते गया पंडी जी के मन में भावा इलाव ना कहीं रास्ता में बैटकर हम जो जन जलपान कर लेते हैं कुछ जो अपना रास्ता का नास्ता बैठी गए और वही मांजी भाई के रास्ता देख रहे हैं अब नहीं आ रहा है कहां चल गया छोड़के आगे आगे जाते जाते उस मांजी भाई ने कहा कि भाई पीछे से पंडी जी सरकार नहीं आ रहे हैं पंडी जी मुसहर भाई के इंतजार में हैं और उ मुसहर भाई पंडी जी के इंतिजार में हैं तो आगे बढ़ते बढ़ते वहां से गए तो अपना रास्ते में जो भी अपना घर भोजन लाए थे जोला बला निकाल के खाने लगे वहां देखे कि उसमें मुर्गा मीट दार हुष सब रखा हुआ सब अपना देवल है दीदी जो उसके घर में बना था उस सच्चा दिल से आदमी जो उसके घर में था वह अपना लेके तयार हो गया अपना खाने लगा खाते खाते अब पंडी जी के इंतिजार कर रहे हैं पंडी जी तो डेर पीछे हैं अब मुसार भाई का किये, कहें इनकी अच्छा पंडी जी आएंगे पीछे से, चलते हैं हम खापी के बर्यार बजाते हैं, अपना पी लिए जो भी उनके पास था, जो भी दारू जो सराब का बुलतिंग था उपी लिए अपना खाना उनका करके बढ़ने लगे, अब कमारिय भाई काते हैं, तो नसा में पूरा फूल हो गए, अब जाते हैं रास्ते में, तो जितना कमरिया भाई काते हैं का, कि हार जाइए, हार जाइए, पीछे से डांक बाम आ रहे हैं, यहां तो नसा में हैं, अनसा में जुम रहे हैं, लेकिन कमरिया भाई का रहे ना, कि नहीं, जे वू दाख वमार हैं जे रास्ता किलियर कर दिए इनको दीदी चोविस घंटा के अंदर में बावा के दरवाजे पहुंच गए और जल चड़ा करके बावा का सिर्बात ले लिए और पांडी जी सरकार हैं जो अभी पीछे के पीछी है यहां हुआ इंतजार करते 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 दीरे दीरे बावा जा रहे हैं जाते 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 के मुसा अरभाई दूनिन सो गए राम से सो गए हाथ गुर्ची तरा के बहला चोविस घंटा में पहुंचे तब ठकावड तो हो गया अपना राम से सो गए पीछे से जब जाते हैं सरकार तजाल उल चड़ा के आप खोज सोची की संगे साथी चला जैतों हमरा छोड़ के चलाल आजा तक खलै की का गर्वा में जा बन लोन यह लिए हम सब खान भी ले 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 सकि कर दोना क thou ड cand तो तो जो है जो सब मांसाहारी भोजन लेके आया चार गंटा-पांच गंटा से आके हैं सो रहा है तो ही विचला कहीं मांजी भाई कि पंडी जी आप कौन भाव से आए कौन दिल से आए आपका देरी हो गए जल चड़ाने ने हम तो सूद दिल से आए हैं तो अपने बावा के दरवा जाया करके जल चड़ा दिये तो पंडी जी के मन में काकी दोड़ा चल रहा था दिदी कि हम तो देवगर आए हैं लेकिन के जजमान हमको छूट गिया नजाने दस घर कमा थे बस इनको मन में ही चाल रहा था और वहां सच्चा मन से बिचरा जाकर के जल चड़ाए और बावा का असिरबाद पा लिए तो इसलिए कहा गया दिदी कि बोले बावा के समीच बस अपने इच्छा को सूद करके अपने तन को सुच्छ करके बस उनके सामने पर गट हो जाये और उनकी कुछ जरुबत नहीं है इतने मेरे बोले बगवान कूस हो जाते हैं मेरे द्यालो गुरुदेव परसान हो जाते हैं और दिसरा में 108 वार 24 गंटा में अपने सीव गुरु के चर्णों में पढ़नाओं करना है इसी बानी के साथ अपने गुरु के चर्णों में बानी हुए फिर से तया मांगती हूं कि हे गुरुदेव दयाकिजिए इतना दयाकिजिए कि चर्चा कथा भजन नित दिन सुनाओं प्रेम्स बोलिये संकर भगवान की जये मैया गौरा पारवती की जये हारा हारा महा देव प्रेम्स बोलिये से टिया दयाले कि चर्रचा कस्वीजिए के जये हारा हार भजन नित दिन सुनाओंग जड़ कि ऑपारा भजनल का दो भजना धिक एक पोपारेंर